नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं देवाले भूई भूजन मंदिर यह मंदिर विजासन देवी मंदिर के ठीक सामने है आईए अंदर चलकर देखते हैं मंदिर कैसा है यह मंदिर की सीडिया है यहां से आम अंदर चलते हैं अंदर चलकर देखते हैं मंदिर कैसा है और यह यहां पर किस-किस देपता की मूर्थियां लगी हुई है यह माता विजासन देवी का मंदिर रही है जो आप सामने देख रहे हैं जिसके अभी हम दर्सन करके आएं मुइ का अब हम अंदर की ओर चल कर देखते हैं कि ये मंदिर अंदर से कैसा है है और किस किस देव तक यहांपर मूर्ती है तो आप जो मंदिर देख रहे हैं ये विजासन माता का मंदिर है सामने जहां आभी दर्शन करके आएं ये वही विजासन देवी मंदिर है और अब देवाले भूमी बुजन मंदिर अंदर चल कर देखते हैं कि ये मंदिर कैसा है यहाँ पर सबसे पहले जो मूर्ती लगी है द्वारपाल की मूर्ती लगी है उपर से देखते हैं कि मा विजासन देवी मंदिर का मंदिर के इसा दिखाई देता तो देखिए आप मा विजासन देवी का मंदिर सामने जो आप देख रहे हैं ये विजासन देवी का मंदिर है ये ये वह खुबसूरत मंदिर जिसमें अभी हम दर्शन करकर आए है आप देख सकते हैं उपर से वी और बाहर से वी कितना सुन्दर ये मंदिर दिखाई बढ़ रहा है और काफी भीड है आज काफी सद्धालू लोग आए हैं यहाँ पर माविजासन देवी के दर्शन करने के लिए ये खोकली माता है इसके बाद गड़ेज जी की मूर्ती है फिर द्वार पार महाराज है और आप द्वार पार महाराज के दर्शन के बाद पहार की ओर चलते हैं सामने आप देख रहे हैं ये पिजासन देवी का मंदिर है काफी बड़ा मंदिर है और यहां पर काफी वैस्ता है सुविता है यह गेट नंबर थी है जिससे हमने अंदर प्रवेश किया था और अब हम चलते हैं सीडी मार्ग जहां सीडियों से लोग पेदल चड़कर आते हैं यह सीडी मार्ग है सीडीयों के दोरा पेदल यात्री यहां पर आते हैं और यहां पर बहुत सारी दुकाने लगी हुई है इन दुकानों पर फूल माला प्रसाद पुर्बांकी चीज मिलती है यहीं पर अब रोपवे कमार गए यह जो रास्ता जा रहा है यह रोपवे कमार गए यहां से हम रोपवे के द्वारा नीचे जा सकते हैं और उपड़ा सकते हैं थैंक्स पर वाचिंग